एक्षे व्याइस लेर्निंग अज हम देखेंगे ब्लाक्रॉप मालवेर के बारे में देखने से पहले प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करना यह मेरे चैनल ले गरोथ के लिए बहुत अच्छा रहेगा तो चलिए शुरू करते ह इन अप्स को अफेक्ट कर चुका है और इन अप्स के अंदर कुछ बड़े-बड़े नाम भी है जीमेल, नेट्फलिक्स, उबर, अमेजॉन, एन लिस कंटिनूज इन अप्स मैंसे कुछ अप्स हर स्मार्टफोन यूजर के फोन में है और इसलिए इस मालवेर के बारे में जानना, लोगों को अवेर करना बहुत-बहुत-बहुत जरूरी है, थ्रेट फाबरेक नाम के एक सेकुरिटी फॉर्म ने पहली बार इस आप इस मालवेर के बारे में रिपोर्ट किया था और लोगों को अवेर किया था, ये मालवेर किस तरीके से आपके फोन के अंदर आ स तो मालवेर ओवर्लेस टेखनीक को करता है यूज ओवर्लेस टेखनीक क्या होती है जब आप किसी उबर के आपको for example open करता है और अगर उबर का आप आपसे financial details लेता है तो उबर का actual आप आपसे financial details लेने से पहले ये मालवेर उसका खुद का एक pop-up डालेगा जो की उबर की अरवर के पास गये है बट नहीं वो उस malware की through hackers की तरफ जा चुकी हो गये इस तरीके से with the help of overlay technique यह आपका data ले सकता है तो अब हम देखेंगे ये malware आपके phone के अंदर किस तरीके से आ सकता है और हम इसे कैसे avoid कर सकते हैं ये malware Google third party updates के form में आपके phone के अंदर आ सकता है तो इसलि और अगर कोई Google का update भी आपके phone के ओपर आता है तो carefully इसकी UI को जरूर देखना अगर आपको थोड़ा भी fishy कुछ दिख रहा है तो please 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 कुछ मत कीजिए उस update को ignore कीजिए ठीक है और इसी तरीके से फिलाल तो भी हम इस malware को avoid कर सकते हैं so if you like this video give it a thumbs up share it share it with interested crowd and subscribe to my channel ASLearning and सब लोगं को बताये blackrock malware है और कितना important है